हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइज, जैसे कि आपको पता है, आज उत्तराखंड आबकारी और प्रवर्तन सिपाही का एग्ज़ाम हुआ था। तो इसमें जो लेवल था गाइज, काफ़ी अच्छा लेवल पूछा गया था। क्वेश्चंस हालांकि मॉडरेट लेवल के थे, ज़्यादा ना टफ थे ना ज़्यादा इजी लेवल के क्वेश्चन रखे गए थे। तो I think जितने भी फ्रेंड्स ने इसमें एग्ज़ाम दिया उनका अच्छा गया होगा और बहुत जल्द आपको नौकरी मिल जाए इसमें। तो गाइज, इसमें जितने क्वेश्चन पूछे थे तो उसकी answer key इस वीडियो हम जा, में हम जानेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए, पहला क्वेश्चन है, तुरंत सोचकर निर्णय लेने वाला कहलाता है। तो आपके ऑप्शन दिए थे किंग तर्यमूढ़, प्रत्युत्पन्नमति, तत्परमति और आक्षु। तो गाइज देखिए, इसमें ऑप्शन ए और ऑप्शन डी तो आपका नहीं हो सकता, ठीक हो गया। तो बच गया ऑप्शन या तो बी होगा आपका ऑप्शन या फिर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सी। जो ज़्यादा इसमें लग रहा है गाइस तत्परमति होता है कि एकदम क्या कर ले निर्णय लेने वाला, ऑप्शन सी में भी इसके क्या हो ज़्यादा चांसेज है करेक्ट होने के। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है। तो स्त्रीलिंग शब्द गाइज इसमें हो जाएगा आपका तृष्णा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, अगर गाइज आपको किसी में भी लग रहा हो कि ये आंसर रॉन्ग है, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि इसका करेंट आप, आंसर आपको क्या लग रहा है करेक्ट। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्न में से आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो अभ्र, व्योम, अनंत ये तीनों आकाश के पर्यायवाची होते हैं, लेकिन जो दृग है गाइज ये आँख का पर्यायवाची होता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से ध्यानपूर्वक है, निपात अवयव, संबंध बोधक। तो गाइज इसका आंसर हो जाएगा आपका क्रिया विशेषण अवयव। जो आपका ध्यानपूर्वक है ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण अवयव के अंतर्गत आता है। गाइज इसकी डिटेल्ड वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा, अभी आप जस्ट वो लोग जो कि अभी पेपर दे के आए हैं अपने आंसर चेक करने के लिए कर सकते हैं, ठीक है, उनके चेक करने के लिए। तो मैं ज़्यादा आंसर दूंगा, इसमें एक्सप्लेनेशन नहीं करूंगा। कैची शब्द है, तो कैची जो शब्द है ये तुर्की भाषा का है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, दारुण शब्द का अर्थ है। तो गाइज आप देखिए दारुण का मतलब होता है बहुत अधिक भारी कह सकते हो, या फिर आप देखिए इसमें सी और ए दोनों एक जैसे हैं, बट जो ज़्यादा अप्रोप्रिएट मेरे को लग रहा है वो आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, अन्वय शब्द का संधि विग्रह है। तो अन्वय शब्द का संधि विच्छेद होता है गाइज अनुधन अय, ठीक हो गया। तभी जब क्या होता है आपका अनुधन अय, ये बन जाएगा क्या अन्वय। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा गाइज, इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो उ होता है उ आपका व में कन्वर्ट हो जाता है संधि में। नेक्स्ट है आठवां, भाषा के वे लघुत्तम सार्थक खंड जो शब्द के अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं कहलाते हैं। तो अंत में जोड़े जाते हैं जो उनको बोला जाता है प्रत्यय। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था गाइज आपका, विविध भारती प्रसारण सेवा की शुरुआत कब से हुई थी? तो आप गाइज ये जो स्टार्ट हुआ था ये हुआ था आपका 1957 विविध भारती, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9, 3 अक्टूबर से हुआ था, 3 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन से, तो ए इसका राइट आंसर है। कवयित्री महादेवी वर्मा का जन्म, तो गाइज जन्म से भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, देखिए आप, तो महादेवी वर्मा का जो जन्म है वो है आपका 1907, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, निम्न में से आलोक शब्द का विलोम है, अद्भुत, अज्ञात, अंधकार या रात्रि। तो आलोक मतलब होता है आपका प्रकाश से संबंधित, तो इसका विलोम हो जाएगा अंधकार, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का अर्थ है। तो उड़ती चिड़िया मतलब आपने क्या कर लेना, कोई रहस्य की बात जान लेना दूर से ही, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है, रामायण, दिल्ली, यमुना, किताब। तो देखिए पहले तीनों ऑप्शन आपके व्यक्तिवाचक हैं, लेकिन किताब ये आपकी जाति को संबंध, संबंध कर रहा है, ठीक है, जातिवाचक संज्ञा है, ऑप्शन नंबर डी। अनुशासन शब्द है योग रूढ़, संकर, यौगिक या तद्भव। तो अनुशासन ये किससे बना है गाइज, अनुप्रत्यय, अनु उपसर्ग से मिलकर बना है, तो उपसर्ग से मिलकर जो बनता है वो क्या होते हैं, यौगिक शब्द कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, दाजीव रचना है, तो शैलेश मटियानी, मंगलेश, तो दाजीव जो रचना है गाइज ये है शेखर जोशी जी की, ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह मनुष्य नहीं देवता है, इस वाक्य में वह है, तो वह यहाँ पर किसको शो कर रहा है, पुरुषवाचक सर्वनाम को शो कर रहा है, ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गाइज, तो गाइज देखिए अगर चमाचम में देखें, हमारा जो चम्मच है वो विदेशी शब्द है, तो उसी से अगर देखें कि चम शब्द से मिलकर चमाचम बना है, तो ये जो होना चाहिए आगत शब्द, मतलब विदेशी शब्द होना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी। तत्सम तद्भव हो नहीं सकता, देखिए ये दो तो है नहीं, तो देशज आगत में से आगत लग रहा है, ठीक है, बाकी answer key में पता चलेगा। नेक्स्ट है, मोहन एक अच्छा खिलाड़ी होते हुए भी पढ़ने में तेज है, यह वाक्य कैसा है? तो गाइस ये आपका किस टाइप का वाक्य हो जाएगा, मोहन अच्छा खिलाड़ी होते हुए भी पढ़ने में तेज है, अ, मिश्र वाक्य, ठीक हो गया, क्योंकि एक मुख्य वाक्य है मोहन अच्छा खिलाड़ी है और दूसरा उस पर क्या है, हम्म, आश्रित है, तो सरल और विधि तो हो नहीं सकता, ठीक है, तो हाँ मिश्र या संयुक्त में से होगा तो मिश्र ज़्यादा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 है गाइज, हिंदी को भारत की राजभाषा होने का गौरव कब प्राप्त हुआ? तो गाइज हिंदी को हमने राजभाषा के रूप में अपनाया था 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को।
अब देखिए इसमें ऑप्शन है नहीं कहीं पे भी, ठीक हो गया। अब हमारा संविधान जो लागू हुआ 1950 में लागू हुआ, अगर ये उसके अकॉर्डिंग अगर आंसर को देखें तो मे बी 1950 हो, बट जो राइट आंसर होना चाहिए गाइस 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने क्या किया था, अपनाया था, मतलब राजभाषा के रूप में इसे अपनाया था, तो वो ऑप्शन है नहीं, या तो ये क्वेश्चन गलत होगा और सबको मार्क्स मिलेंगे इसमें। नेक्स्ट है, मोहन ने केला और संतरा खाया, यह वाक्य है निषेधवाचक आदि। तो मोहन ने केला और संतरा खाया, सिंपल है, इसमें ना कोई निषेधवाचक है, ना प्रश्नवाचक, ना कोई आदेश दिया जा रहा है, तो क्या है, विधिवाचक। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा गाइस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य में किस वर्ष को पर्यटन वर्ष घोषित किया गया? तो पर्यटन वर्ष के बारे में पूछ रहा है गाइज, पर्यटन वर्ष I think जो ऑप्शन होना चाहिए 2015 या 16 में से एक है, ठीक है। पर्यटन वर्ष जो प्र, प्रथम बार मनाया गया था 2015 या 16, I am not confirm, इसके बारे में जानकारी है नहीं। नेक्स्ट है, निम्न में से क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे बड़ा अभ्यारण्य, तो सबसे बड़ा जो लार्जेस्ट सेंचुरी है इंडिया उत्तराखंड की, वो कौन सी है? केदारनाथ पशु विहार। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा गाइस, इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 975 किलोमीटर स्क्वायर के आसपास है ये सबसे बड़ी उत्तराखंड की। नेक्स्ट है, उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है, तो सबको पता है इकहत्तरवां जो सदस्य है वो एंग्लो इंडियन का होता है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया था, तो पानीपत का प्रथम युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया था? बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच लड़ा गया था, ठीक हो गया। कब लड़ा गया था गाइज, कमेंट में आप ये बताएंगे मेरे को। नेक्स्ट है, साइमन कमीशन भारत पहुंचा, तो साइमन कमीशन भारत कब पहुंचा ये पूछ रहा, तो 1928 में साइमन कमीशन क्या हुआ था, भारत पहुंचा था। देखिए 1927 भी है, 1927 में साइमन कमीशन का गठन हुआ था, लेकिन उसके एक साल के बाद फिर वो भारत आया था। नेक्स्ट, उत्तराखंड में स्थित कामेट की ऊंचाई कितनी है? तो कामेट पर्वत श्रृंखला जो है, ठीक है, शिखर की ऊंचाई पूछी गई है, तो ये ऊंचाई है आपकी 7756 मीटर। ऑप्शन नंबर बी आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्ताईसवां है क्वेश्चन गाइज, निम्न में से उत्तराखंड के किस जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र जो उत्तराखंड में पाया जाता है वो कौन से जिले का है guys? Uttarkashi, option number B, ठीक है। अगर बढ़ोतरी पूछे तो बढ़ोतरी में भी सबसे ज़्यादा किसकी हुई थी? उत्तरकाशी की। लगभग I think 7216 के आसपास है जो कि उत्तरकाशी में वन क्षेत्र पाया जाता है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में आबकारी व्यवस्था किसने आरंभ की थी? तो देखिए आबकारी का पेपर था तो ये तो क्वेश्चन बनता है। आबकारी व्यवस्था तो सबसे प्रथम बार लाई गई थी गाइज 1822 में, इसके लिए एक विभाग बनाया गया था। तो 1822 में जो हमारे यहाँ पे गवर्नर थे, ठीक है, तो वो कौन थे? ट्रेल थे, विलियम ट्रेल। तो ट्रेल आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो नमामि गंगे कौन से जिले से स्टार्ट हुई थी? हरिद्वार जिले से स्टार्ट हुई थी, तो हर की पौड़ी क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया गाइज, उत्तराखंड राज्य में बेलमती चौहान तथा हंसा धनाई जानी जाती हैं। तो गाइज बेलमती चौहान ये क्या थी आपकी? खटीमा कांड, सॉरी खटीमा कांड नहीं, ये आएंगे आपकी मसूरी गोलीकांड से, ठीक है। मसूरी गोलीकांड जो कि कब हुआ था आपको पता होगा, उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौरानवे मसूरी कांड उत्तराखंड राज्य आंदोलन के लिए हुआ था, उसमें ये क्या हुए थे? शहीद हुए थे, तो उसके उसमें से ये जाने जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पूछा है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता की दर कितनी है? तो गाइस देखिए पुरुष साक्षरता पूछी है, ठीक है। तो पुरुष साक्षरता भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार है 82.14। टोटल जो है हमारी गाइज टोटल कितनी है? 74% है। और अगर फीमेल पूछे तो फीमेल 65.5, ठीक है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। मैं डिस्क्रिप्टिव बाद में करवाऊंगा, तो अभी आपको जस्ट आंसर दे रहा हूँ। टिहरी बांध की ऊंचाई तो दो सौ साठ ही पॉइंट पाँच, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए गाइस एग्जैक्ट तो टू सिक्सटी पॉइंट फाइव, हाँ यही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, गोरखाओं ने गढ़वाल पर प्रथम आक्रमण कब किया? तो गोरखाओं ने प्रथम आक्रमण कब किया था? 1771 में। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? Right answer. Next है, गुरु गोविंद सिंह द्वारा गोल गोरखाओं ने गढ़वाल पर प्रथम आक्रमण बोल रहा है गाइस, देखिए प्रथम आक्रमण बोल रहा है तो 1790 में कुमाऊं पर आक्रमण हुआ गोरखाओं का, और सत, उसके एक साल के बाद इक्यानवे में हुआ, वो सत्रह सौ इकहत्तर ना होगा सत्रह सौ इक्यानवे, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका गाइस क्या होगा इसमें? करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई। तो खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह जी ने 1699 में की थी। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना हुई। तो राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? 1983। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा गाइज आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है। तो ईस्टर्न जो हाईएस्ट पीक आती है आपकी वो आती है महेंद्रगिरी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सन 1990 ईस्वी के लिए कैलेंडर वही है जो, तो 1990 की बात चल रही है तो देखिए 90 के बाद आपका आ जाएगा इक्यानबे, एक नब्बे से इक्यानवे में एक दिन आगे बढ़ेंगे, बयानबे आ जाएगा तो आपका एक दिन फिर आगे, तिरानबे लीप ईयर है तो दो, चौरानवे हो जाएगा तो उसके बाद आपका आ जाएगा गाइज एक, उसके बाद पिचानवे। अगर रीजनिंग की वीडियो देखी होंगी मैंने आपको बताया हुआ है पूरा का पूरा ये, ठीक है। छियानवे आपका फिर से एक आ जाएगा, तो देख लीजिए दो दो चार पाँच छः सात, ठीक है। छियानवे में सात आ गया तो सात पे जीरो ऑड डे आएगा, तो उन्नीस सौ छियानवे का कैलेंडर सेम होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, स्कंद पुराण में नंदन कानन किस बुग्याल का नाम है? तो नंदन कानन बुग्याल गाइज फूलों की घाटी हो जाएगा आपका, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, संविधान संशोधन के प्रावधान का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो संविधान संशोधन का प्रावधान जो आता है आपका अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत आता है, ऑप्शन नंबर डी। अगर भाग पूछे तो भाग बीस। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए ग्रिड में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर विकल्प आएगा, तो प्रश्नवाचक शब्द A B C D E F G H वाला ऑप्शन होगा जो एच से स्टार्ट होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट। बहुत इजी लेवल की रीजनिंग पूछी है गाइज। अगला है, दूनागिरी ग्लेशियर स्थित है देहरादून में, पिथौरागढ़ में, उत्तरकाशी में या फिर आपका चमोली में। तो गाइज जो दूनागिरी है ये कहाँ पर पड़ता है आपका, चमोली में पड़ता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट पूछा है गाइज आपसे, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना। तो नाबार्ड जो बना था वो बना था 1982 में। 1982 आप देख लीजिए, 1982 दो ऑप्शन है, तो 12 जुलाई 1982, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? तो अधिकतम मंत्रियों की संख्या गाइज 12 हो सकती है, ठीक है। किसी भी जितने भी विधानसभा सीट है या जितने भी सीट्स होती है उसका 15% क्या होता है, मंत्रिमंडल बना सकती है कोई भी सरकार, प्रतिशत में भी याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला रीजनिंग का क्वेश्चन है गाइज। रीजनिंग में आपसे क्या बोल रहा है, देखिए सी से स्टार्ट है, डी ई दो अक्षर छोड़ दिए, एफ, एफ के बाद एक अक्षर छोड़ के जी एच। अब देखिए एच से पहले जी आया है ना, और जी को इसने यहाँ से स्टार्ट किया, जी के बाद जी एच आई छोड़ दिया, जे, जे के बाद के छोड़कर इसने एल कर दिया, फिर के से स्टार्ट किया, के के बाद एल एम छोड़ दिया, एन, एन के बाद ओ छोड़ के पी, तो ओ से स्टार्ट हो जाएगा आपका, ओ के बाद क्या आ जाएगा, पी क्यू को छोड़ दिया जाएगा, आर, आर के बाद एस छोड़ के टी, तो O R T, O R T आप ऑप्शन देख लीजिए कौन सा है, O R T, O R T option number C आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। नेक्स्ट है, पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम होता है, तो पूर्वी रामगंगा नदी कहाँ से निकलती है ये पूछ रहा है। तो पूर्वी रामगंगा नदी निकलती है गाइज नामिक ग्लेशियर से। पैंतालीसवें का आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डी, पिथौरागढ़ में स्थित है ये। एशियन जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2018 के विजेता रहे हैं।
तो गाइस देखिए एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2018 ये जीती, किसने जीती थी? लक्ष्य सेन ने। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। तो देखिए जनरल नॉलेज में जो करंट अफेयर पूछा है 2018 से आपका बहुत पुराना करंट अफेयर पूछ रहा है। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता में पुरातत्वविदों की किस स्थान पर जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है? तो गाइस जो जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं वो कालीबंगन से मिले थे। Option number C correct answer है इसका। अगला है, उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना हुई थी। तो उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना 1914 में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला है, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस धार्मिक ग्रंथ से मिलता है? तो पहला उल्लेख ऋग्वेद से मिलता है। ऑप्शन नंबर सी इसका क्या है? Correct answer. तो इजी, ज़्यादा टफ लेवल के क्वेश्चन तो अभी तक नहीं दिख रहे गाइस। देखिए बद्रीनाथ मंदिर के निर्माण के लिए किस कत्यूरी शासक ने भूमिदान, तो देखिए गाइस अगर इसमें एलिमिनेशन ऑप्शन भी लगाते हैं, कत्यूरी शासक की बात कर रहा, सोमचंद ज्ञानचंद होनिंगे नहीं, ठीक हो गया। तो अब आपका आ जाएगा बसंत देव या ललित सूरदेव में से कोई एक ऑप्शन हो जाएगा इसका, ठीक हो गया, ए या बी में से एक होगा। नेक्स्ट है, झिलमिल ताल उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो झिलमिल ताल चंपावत जिले में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रथम दो तर्कों के आधार पर तीसरे में वृत्त के अंदर की संख्या होगी। तो पहले देखें तो पाँच और दो सात, चार ग्यारह, बारह तेरह चौदह, चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे, ठीक है। सात दो नौ, नौ तीन ग्यारह, नौ तीन बारह, बारह और छः, बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस, ठीक है। तो संख्याओं को जोड़ देना है और उसका वर्ग कर देना है। छः और तीन नौ, नौ और नौ अट्ठारह, अट्ठारह और चार बाईस, और बाईस का वर्ग होता है आपका चार सौ चौरासी। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट कह रहा है गाइज, एक पुरुष का परिचय कराते हुए, तो एक पुरुष के बारे में बात चल रही है और दूसरा क्या है, महिला कह रही है, ठीक है। महिला कहती है इसकी माता, मतलब इस पुरुष की माता मेरे पिता की, मेरे पिता की, महिला के पिता की इकलौती पुत्री, इकलौती पुत्री तो ये महिला ही हो जाएगी, ठीक हो गया। कौन है? इकलौती पुत्री है ये, तो ये पुरुष कहाँ आ जाएगा इसके नीचे। पुरुष महिला से किस प्रकार संबंधित है, मतलब पुरुष कौन है इस महिला का, तो पुरुष कौन हो जाएगा, पुत्र। ऑप्शन नंबर डी इसका क्या क्या है गाइज, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित मेमोरी में से किसका उपयोग डेटा के स्थायी रूप से संग्रहित करने के लिए किया जाता है? तो डेटा को संग्रहित करने के लिए सेकेंडरी मेमोरी का यूज किया जाता है। Option number B, permanent memory भी कहते हैं इसे, ठीक हो गया। अगला, निम्न में से नंदा देवी मंदिर के निकट स्थित ताल है। तो नंदा देवी मंदिर के निकट स्थित ताल कौन सा है गाइज? भेंग ताल, लिंगा ताल, अच्छा बेनीताल है ऑप्शन में, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बेनीताल। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुडुचेरी की प्रथम महिला पुलिस महानिदेशक हैं। कंचन चौधरी भट्टाचार्य, सुंदरी नंदा नीलमणि सुंदरी नंदा पुडुचेरी। अच्छा, इसने पूरा नाम नहीं दिया है। देखिए सुंदरी नंदा पंडुचेरी पुडुचेरी है, इनका नाम ही यही है। पुडुचेरी की क्या थी? प्रथम महिला पुलिस महानिदेशक। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, सिमलीपाल जीवमंडल निश्चय किस राज्य में स्थित है? अच्छा जी, सिमलीपाल की बात चल रही है तो सिमलीपाल, ठीक है, सिमलीपाल भीतरकनिका ये है जो, ये आपका कहाँ पर पड़ता है? उड़ीसा में पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए ग्रिड में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या होगी? तो फिर से रीजनिंग का क्वेश्चन है, देखते हैं, करते हैं। ग्यारह और नौ, ग्यारह नमा निन्यानवे, निन्यानवे में से दस अगर माइनस कर दे तो एट्टी नाइन, तेरह दशाम एक सौ तीस, एक सौ तीस में से दस माइनस करते तो अगर, तो गाइस देखिए तेरह में से अगर दस माइनस कर दे हम तो हमारा आ जाएगा एक सौ बीस, ठीक है, ये भी सही है। तो बारह बारह में एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस में से अगर हम दस माइनस कर दे तो एक सौ चौंतीस, ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो पेनिनसुलर इंडिया की सबसे लॉन्गेस्ट जो रिवर है वो पड़ती है आपकी नर्मदा। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा गाइज? करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, कौन सी मेमोरी सबसे तेज मानी जाती है? मुख्य मेमोरी, कैश मेमोरी, सहायक मेमोरी। ओके, सबसे तेज होती है जो गाइज कैचे मेमोरी होती है, ठीक है, कैश मेमोरी कहते हैं इसे। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, मेघदूत का कुमाऊनी पद्यों में अनुवाद किसने किया? तो मेघदूत का कुमाऊनी में अनुवाद, ठीक है, कालिदास की रचना है मेघदूत, ये कुमाऊनी में की गई थी गिरीश चंद्र जोशी, जिनको कि गिरदा भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस खाड़ी देश में होप मिशन, होप मिशन को सन 2021 में मंगल ग्रह पर भेजने की घोषणा की गई है? तो देखिए एक होप उत्तराखंड ने भी चलाया है, हेल्पिंग आउट ऑफ पीपल वाला, ठीक है, बट ये होप इंटरनेशनल मिशन की बात कर रहा है जो चाँद में भेजा जाएगा मार्स में। तो मार्स में जो भेजा जाएगा गाइज ये संयुक्त अरब अमीरात भेजेगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 63, निम्न विकल्पों में से गांधी जी के सामाजिक विचार संबंधित थे। अस्पृश्यता निवारण बिल्कुल सही, छुआछूत नहीं मानते थे और सांप्रदायिक एकता भी थी, महिलाओं की दशा सुधार भी थी। तो ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देहरादून फुटबॉल अकादमी की स्थापना हुई। ओके, देहरादून फुटबॉल अकेडमी, तो देहरादून फुटबॉल अकादमी को गाइज अभी अभी 10 वर्ष पूरे हुए थे। तो 10 वर्ष अगर पूरे हुए थे अगर हम देखें तो 12 नहीं हो सकता ऑप्शन, 2014 भी नहीं हो सकता, 11 भी नहीं हो सकता, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कंफ्यूज इसमें करेक्ट नहीं हो सकता, बट 90% चांसेज है कि ऑप्शन नंबर डी बी इसका क्या है गाइज, करेक्ट है।
क्योंकि ये न्यूज़ में आया था कि 10 वर्ष पूरे हो चुके हैं इसको। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? तो चूने पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त सीमेंट करता है। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। अगला है, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? तो पाटलिपुत्र, ठीक है, अजातशत्रु का पुत्र कौन था गाइज? उदयन था ना। उदयन ने अपनी क्या की थी, राजधानी परिवर्तित की थी और पटना पाटलिपुत्र नामक शहर बसाया था, तो उदयन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, यदि रेड को छः सात दो जीरो, ठीक है, रेड है हमारा, अगर मैं रेड को लिखूँ, देखो रेड आपका होता है E J O M N O P Q R होता है आर अट्ठारह, होता है पाँच और डी होता है चार, अट्ठारह पाँच चार, और यहाँ लिखा हुआ है आपका छः सात दो जीरो, ठीक हो गया। अठारह में दो जोड़ देते हैं तो हो जाता है बीस, पाँच में दो जोड़ने पर सात, चार में दो जोड़ने पर छः, बीस सात छः, बीस सात छः, उल्टा लिख दिया। तो अब आपको करना क्या है, ग्रीन के कोड को लिखना है। देखिए जी सेवन, जी का कोड होता है सात, आर का कोड होता है आपका अट्ठारह, तो सात में दो जोड़ोगे तो नौ, लेकिन सबसे लास्ट में अट्ठारह में दो बीस, तो टू जीरो नाइन, ऐसा ऑप्शन देखो जिसमें लास्ट में टू जीरो नाइन हो, तो टू जीरो नाइन ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, या तो ये। अब ई पे आते हैं तो पाँच में दो जोड़ोगे सात सात, तो डबल सेवन आना चाहिए, ठीक हो गया, डबल सेवन, सोलह सात सात दो जीरो नौ, ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा गाइज, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। वर्ष 2011 ईस्वी की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक जनसंख्या अलग होता है, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या अलग है। नगरीय जनसंख्या पूछा है तो देहरादून आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट। केवल अगर जनसंख्या पूछता तब हरिद्वार होता। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में फायरवॉल का उपयोग किया जाता है। तो गाइस जो फायरवॉल होता है ये सेफ्टी सिक्योरिटी जो होती है उसके लिए यूज किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, बद्रीनाथ मंदिर को विभाजित किया गया है, तो इसके कितने पार्ट हैं, I think ये पूछना चाह रहा है। तो देखिए बद्रीनाथ में बेसिकली तीन पार्ट होते हैं, एक आपका गर्भगृह कहलाता है, दूसरा हो जाता है आपका सभा मंडप, और तीसरा होता है दर्शन। तो इन तीन भागों में बांटा गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, काठगोदाम किस नदी के तट पर बसा है? तो काठगोदाम गाइस जो बसा है गौला नदी, जिसे कि गार्गी नदी भी कहा जाता है, उसके किनारे पर क्या है, बसा हुआ है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था, तो राष्ट्रपति शासन 2016 में मुख्यमंत्री कौन थे उस समय, हमारे हरीश रावत जी थे, तो हरीश रावत के टाइम पे लगा था, ये लगा था 27 मार्च 2016, ऑप्शन नंबर ए। कांचीपुरम किस राजवंश की राजधानी थी? तो कांचीपुरम जो राजधानी बनाया था वो चोलों ने बनाया था, ठीक है, चोल डायनेस्टी, तो चोल मतलब चालुक्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गाइज, अगर वीडियो पसंद आ रही है आपको तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है?
तो गाइस देखिए खटीमा कांड एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, ठीक है, खटीमा कांड एक को हुआ था। रामपुर तिराहा कांड दो अक्टूबर को, ठीक है। मसूरी कांड तीन सितंबर, ये गलत हो जाएगा क्योंकि मसूरी कांड कब हुआ था? दो सितंबर को हुआ था, ठीक हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या है? करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, मानसरोवर यात्रा उत्तराखंड में किस स्थान से चीन में प्रवेश करती है? तो लिपुलेख दर्रा जो है गाइस, जो आपका पिथौरागढ़ में पड़ेगा, यहाँ से आपका क्या हो जाएगा? प्रवेश हो जाएगा, ठीक है। तो option number C, sorry option number B. Next है, निम्न में से किस देश ने हाइड्रोजन से चलने वाली पहली ट्रेन सितंबर 2018 ईस्वी में लॉन्च की? तो हाइड्रोजन ट्रेन की बात चल रही है, देखिए ये हो जाएगा जर्मनी, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, सुनामी शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो जो सुनामी शब्द है गाइज, ये जापानी भाषा का शब्द है, ठीक है। रिक्शा हो गया, सायोनारा हो गया, ये सब कहाँ के हैं? सुनामी, ये सब जापानी लैंग्वेज से लिए गए हैं। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है 24 दिसंबर को। ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा? Correct answer. Next है गाइज, निम्न में से 27 अप्रैल 2017 को उत्तराखंड के किस शहर को महानगर घोषित किया गया? तो गाइज देखिए 2017 की बात चल रही है, 2017 में दो नए म्युनिसिपल कॉरपोरेशन बनाए गए थे। एक तो था आपका कोटद्वार, कोटद्वार है ऑप्शन में नहीं, और दूसरा कौन सा था? ऋषिकेश। तो ऋषिकेश है, ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक हो गया। नेक्स्ट है, उत्तराखंड भारतीय गणतंत्र का राज्य है। उत्तराखंड भारतीय गणतंत्र का कौन सा राज्य है? सत्ताईसवां राज्य। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा गाइज? करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए गाइज, इसमें कंफ्यूजन आपको ये होगा, अगर होगा कि 26 भी हो सकता है, क्योंकि जम्मू कश्मीर क्या हो चुका है, हट चुका है। बट अगर अभी ऑफिशियल साइट्स पे देखें उत्तराखंड की, तो वो अभी चेंज इन्होंने किया नहीं है, अभी ये ट्वेंटी सेवन ही दिखा रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर अगर प्रेजेंट की में देखोगे तो ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, बट वैसे अगर देखें तो ट्वेंटी सेवन। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के छठवें राज्यपाल थे। तो देखिए वर्तमान में जो अभी राज्यपाल हैं वो सेवन्थ नंबर की हैं, बेबी रानी मौर्य। और इनसे पहले कौन थे सिक्स नंबर के? वो थे K K Paul. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। कुमाऊं का सबसे प्राचीन व्यापारिक मेला है, तो सबसे प्राचीन व्यापारिक मेला कौन सा है गाइस? जो धारचूला मेला। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में कर्क रेखा नहीं गुजरती है। राजस्थान, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़ तीनों से गुजरती है, लेकिन उड़ीसा से नहीं गुजरती है। Option number D. Next है, गंगनानी तप्तकुंड स्थित है। तो गंगनानी तप्तकुंड ये आपका स्थित है उत्तरकाशी जिले में। ऑप्शन नंबर ए इसका गाइज करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, थांगला, डंगरीला, नेलंग और लमलंग क्या हैं? तो ये सारे के सारे क्या हैं? उत्तराखंड में स्थित दर्रे हैं। Option number C. Bharat में निम्न में से कौन यह निर्णय करता है ठीक है, अच्छा पूरा आ नहीं रहा है, निर्णय करता है कि कोई भी धन विधेयक है नहीं या नहीं, मतलब कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं, मनी बिल है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है गाइज, अंग्रेजों ने किस सन में गोरखा शासकों को उत्तराखंड में परास्त किया? तो देखिए जो सन आ जाएगा कौन से सन में किया था? 1815 में, ठीक हो गया, क्योंकि 1815 में संगौली की संधि होती है और वही लास्ट युद्ध होता है जब अल्मोड़ा से अंग्रेजों को क्या कर दिया जाता है, अ, अल्मोड़ा से गोरखाओं को भगा दिया जाता है अंग्रेजों के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, कोटेश्वर बांध का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? तो कोटेश्वर बांध बन रहा है भागीरथी नदी पर, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, अनंतपाल का धारशील शिलालेख किस वंश का इतिहास बताता है? तो अनंतपाल का धारशील शिलालेख पवार का, देखिए अनंतपाल शासक था पवार राजवंश का, तो गाइस देखिए गोरखा होगा नहीं, अनंतपाल, ठीक है, तो पवार में भी इसका करेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट है, मौलिक कर्तव्यों का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो मौलिक कर्तव्य किसके अंतर्गत आते हैं गाइज? 90 का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद इक्यावन क के अंदर रख-, क्या करे गए हैं, रखे गए हैं। विश्व के किस देश को लोकतंत्र का घर कहा जाता है? तो लोकतंत्र का घर जो कहा जाएगा गाइस, देखिए ये कहा जाएगा ब्रिटेन को, क्योंकि सबसे पहले जो संविधान मैग्ना कार्टा लाया गया था, ठीक है, वो किसके द्वारा लाया गया था? ब्रिटेन के द्वारा लाया गया था। वैसे अगर देखें इसमें ऑप्शन है नहीं, फादर अगर यहाँ पर कहता अच्छा होम कह रहा, अगर पूछता आपसे फादर ऑफ डेमोक्रेसी तो तब हो जाता क्या, ग्रीस, क्योंकि ये पहला था। उसके बाद ब्रिटेन में आया था तो ब्रिटेन ऑप्शन नंबर बी। लिखित संविधान बोलता कि सबसे पहले लिखित संविधान कहाँ पर आया, तब संयुक्त राज्य अमेरिका होता। नेक्स्ट है, निम्न में से किसका उल्लेख भारतीय संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? सामाजिक नाम, न्याय, सोशल जस्टिस भी है, धार्मिक न्याय भी है, आर्थिक न्याय भी है, लेकिन राजनीतिक न्याय की बात नहीं है, ठीक है, पॉलिटिकल जस्टिस, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, काशीनाथ ने काशीनगर की स्थापना की थी पंद्रह सौ उनचालीस, सोलह सौ उनचालीस, सोलह सत्रह सौ उनचालीस या अठारह सौ उनचालीस। तो देखिए 93 गाइज, ये जो काशीनाथ ने नगर बसाया था ये 1718 के आसपास I think बसाया था, लेकिन वो ऑप्शन में है नहीं, ठीक है, या तो 1700 के आस में आसपास आपका एक ही ऑप्शन है सत्रह सौ उनचालीस। तो आप इसका करेक्ट आंसर अगर आपको कुछ पता है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बताइएगा। जहाँ तक मेरे को पता है I think 1718 था जब काशी नगर मतलब काशीपुर की क्या की गई थी स्थापना, काशी नगर। अब इसने काशी नगर भी लिखा है, एक ये भी है, ठीक है, काशीपुर लिखा हुआ नहीं है।
नेक्स्ट है 25 जनवरी 2004 ईस्वी से 15 मई 2004 ईस्वी दोनों दिनों को शामिल कर ले तो कुल कितने दिन होंगे? तो देखिए 25 जनवरी, 25 जनवरी, जनवरी में होते हैं 31, 25 को भी इंक्लूड करना है तो 7 दिन तो हो गए यहाँ पर आपके। उसके बाद आपका फरवरी 2004 की है तो ये कितने की जाएगी, 26 की, सॉरी 29 की। उसके बाद फरवरी मार्च 31, उसके बाद मार्च के बाद अप्रैल 30 और मई में कितने दिन जाना है 15, तो 5 और 1 6, 6 6 12 और 1 13, 13 और 9 हो जाएगा आपका 22। तो ऐसा ऑप्शन जिसमें लास्ट में 2 हो, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड राज्य में अटल आदर्श ग्राम योजना किस वर्ष से प्रारंभ हुई? तो अटल आदर्श योजना ये प्रारंभ हुई थी 2009 से, 2009 ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, निम्न कार्यों में से केंद्रीय बैंक कौन सा कार्य नहीं करता है? नोट का निर्गमन मतलब नोटों को दिया जाता है, इश्यू ऑफ नोट्स करता है, ठीक है। लोगों से जमा प्राप्त करना सरकार का बैंकर, गवर्नमेंट्स बैंकर ये भी है, ठीक है। अंतिम ऋणदाता लीस्ट, ठीक है, ये भी अंतिम ऋणदाता कह सकते हो क्योंकि बैंकों को तो यही ऋण देता है। लेकिन लोगों से जमा प्राप्त करना ये कहीं भी नहीं सुना आपने कि आरबीआई में लोग अपना पैसा जमा करने के लिए गए हों, ठीक है। तो रीजनल आरबीआई नहीं होगा, ठीक है, हाँ ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है गाइज। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रकाशित मानव विकास सूचकांक H D I human development index सम्मिलित करता है। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी नहीं की जाती, प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, हाँ ये सही हो जाएगा। Gross national income per capita कर की जाती है, ऑप्शन नंबर बी। उत्तराखंड में राज्य शैक्षिक पुरस्कार योजना कब प्रारंभ किया गया? तो कब से इसका प्रारंभ हुआ ये आपको बताना है, ठीक है। तो एस सी ए जो स्टार्ट हुआ था गाइज ये हुआ था 2009 से, ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट। वी जी ए का पूर्ण रूप है, तो वी जी ए क्या होता है, वीडियो ग्राफिक्स एरे होता है, video graphics array, option number A. Last question है गाइज, भारत में मेक इन इंडिया का कार्यक्रम कब से शुरुआत हुआ? तो पता है मोदी जी की गवर्नमेंट आई थी 2014 में, तभी से इसकी शुभारंभ किया गया था और डे क्या था, ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर, पच्चीस सितंबर 2014। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा गाइज, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो गाइज ये था पूरा 100 क्वेश्चंस। I think 2 या 3 क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें कि डाउट है और सारे के क्वेश्चंस आपको इसमें करेक्ट 100% वो सही हैं जो बताए गए हैं। आप अपने मार्क्स जो हैं गाइज वो कमेंट करके बता सकते हैं कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं। I hope कि आपका एग्जाम अच्छा गया हो। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ गाइज। जल्द ही आपका जो उत्तराखंड आने वाले एग्जाम है उसके लिए हिंदी और उत्तराखंड की डेली क्लासेज यूट्यूब चैनल पे प्रोवाइड करवाई जाएंगी 20 दिसंबर से।
तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए गाइस, जितना मैंने कवर अप करवाया है आपसे ज्योग्राफी और उसके बाद उत्तराखंड के हिस्ट्री के, उससे बाहर आपको देखा होगा इस क्वेश्चन में भी आप वीडियो के वन लाइनर में जाके देख सकते हैं और थ्योरी वाले पार्ट में उसी के अंदर से क्या है पेपर आया हुआ है। तो बहुत जल्द हमारा ये प्रयास रहेगा कि साथ में आपको हिंदी तो है ही, साथ ही साथ जो हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी है वो भी क्या करवाई जाए, कंप्लीट करवाई जाए चैनल पे। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thanks, have a good day.